हेलो एंड welcome friends, आज की ये वीडियो है Microsoft Excel की और Microsoft Excel में क्या खास है, क्या सिखाने वाला हूँ, आइए आपको बताता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये एरिया, ये हिस्सा मैंने सेलेक्ट किया है और यहाँ से अब आपको प्रेस करना है एक शॉर्टकट की। वो शॉर्टकट की क्या है, सबसे पहले आपको प्रेस करना है अल्ट, फिर प्रेस करना है ओ और फिर प्रेस करना है डी। तो जैसे ही आप प्रेस करते हैं तो कंडीशनल फॉर्मेटिंग रूल्स मैनेजर का ये विंडो ओपन हो जाता है। अब यहां पर करना क्या है, यहां पर देख सकते हैं न्यू रूल दिया हुआ है, बस इसी पर क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद ये जो दिया हुआ है ना format only cells that contains, तो इस पे क्लिक कर दीजिए और यहां पर नीचे देखेंगे एडिट द रूल्स डिस्क्रिप्शन, इसमें जाकर के ये जो सेल वैल्यू है इसे हमें स्पेसिफिक टेक्स्ट बना देना है, ठीक है। तो यहां पर क्या करता हूं मैं, यहां पर क्वालिफाइड ये लिख दिया मैंने क्वालिफाइड, ओके। और अब फॉर्मेट यहां पर आएंगे, फॉर्मेट पर आएंगे और फॉर्मेट पे जैसे ही आएंगे तो यहां हमें आना है कलर पर, फिल पर, ठीक है। तो ये फिल पर आकर के और इसे हम कर देते हैं ग्रीन, ठीक है। तो अब ये ग्रीन कलर में नजर आएगा। और अब यहां से आपको क्या करना है, अब इतना करने के बाद यहां से ओके पे क्लिक कर दीजिए और फिर न्यू रूल पे जाइए और फिर वही प्रोसीजर आपको फॉलो करना है, format only cells that contains पे जाकर के फिर यहां पर आपको सेल वैल्यू की जगह कुछ और यानी कि स्पेसिफिक टेक्स्ट को चूज कर लेना है और यहां पर लिख देना है नॉट क्वालिफाइड। तो यहां पे मैंने लिख दिया नॉट क्वालिफाइड, इस तरीके से आपको लिख देना है। और लिखने के बाद यहाँ फॉर्मेट पे क्लिक करना है और फॉर्मेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर कर देना है इसको रेड, ठीक है, खतरे का सिंबल है, नॉट क्वालिफाइड, ठीक है। तो ये कर दिया हमने और यहां से ओके करना है, ओके। अब यहां पर देखेंगे यहां नॉट क्वालिफाइड मैंने लिख दिया है और यहां से जैसे ही आप ओके प्रेस करेंगे तो यहां पर ये इस तरीके से नजर आएगा। अब यहां से आप अप्लाई करके ओके कर दीजिए, ठीक है, आपका काम हो गया है। अब यहां पर क्वालिफाइड लिखिए, ठीक है, चलिए देखते हैं, Q U A L I F I E D ये लिखा मैंने और एंटर जैसे ही प्रेस किया तो यहां पर ग्रीन आ चुका है, ठीक है। अगर मैं यहां पे नॉट क्वालिफाइड लिखता हूं, लाइक यहां पे लिखा मैंने नॉट क्वालिफाइड, क्वालिफाइड इस तरीके से और एंटर प्रेस किया तो यहां पे देखेंगे कि ये रेड में आएगा। जितना एरिया आप सिलेक्शन में लेंगे उसी हिसाब से ये होगा, ठीक है। तो मैंने जितना एरिया सिलेक्शन में लिया था उसी के हिसाब से ये चलेगा, ठीक है। और फिर यहां पर मैं क्या क्या करता हूं, नॉट क्वालिफाइड कर देता हूं। तो आप देख सकते हैं यहां पे लिखा मैंने नॉट क्वालिफाइड, तो जैसे ही नॉट क्वालिफाइड लिखेंगे तो ये ऑटोमेटिकली रेड हो जाएगा और बाकी हिस्सा जो है आपका ग्रीन रहेगा जो क्वालिफाइड रहेंगे। तो आई होप कि ये कंडीशनल फॉर्मेटिंग वाली शॉर्टकट की आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें। Thank you for watching this video.